नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त नरेश स्वागत करता हूं फिर से एक बार आपके अपने gardening channel buds of happiness में। और दोस्तों, जो मेरा मिनी फॉरेस्ट लगाने का जो प्लान है, जिसमें 50 डिफरेंट डिफरेंट फ्रूट वैरायटी के जो प्लांट मैं लगा रहा हूँ, उसके लिए मैंने आज जो प्लांट परचेज किया है नर्सरी से वो है सीताफल का। इसको उर्दू में शरीफा और इंग्लिश में Custard Apple और sweetsop भी इस प्लांट को बोलते हैं। तो ये शरीफा का जो प्लांट है दोस्तों, इसके बारे में आज मैं आपको पूरी डिटेल से समझाने वाला हूँ कि कैसे इस प्लांट को आप लगा सकते हैं, साथ ही साथ इसकी Care कैसे करनी है और इसको कौन-कौन सा खाद कब कब आप दे सकते हैं ताकि इसमें अच्छे से फ्रूटिंग और फ्लावरिंग अच्छे से हो और ये प्लांट अच्छे से ग्रो करे। तो अगर आप Custard Apple के बारे में ये सब जानकारी चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। और साथ ही साथ अगर नए व्यूअर है तो मैं एक बार रिक्वेस्ट करूँगा कि आप चैनल को जो है सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह के वीडियो, प्लांट रिलेटेड वीडियो मैं रेगुलरली अपलोड करता हूं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो Custard Apple यानी शरीफा का जो प्लांट है वो सेलो रूट वाला प्लांट है। इसकी रूट्स जो है काफ़ी कम साइज़ में बढ़ती है और ये ग्राफ्टेड प्लांट है। पहले तो मैं दिखा दूँ, ग्राफ्टेड प्लांट को पहचानने का बहुत ही आसान तरीका होता है कि उसमें रूट और जो स्टेम का जो हिस्सा है वहाँ पे एक जॉइंट आपको ऐसा मिलेगा। तो ये ग्राफ्टेड प्लांट है, नर्सरी से मैंने परचेज़ किया है। ग्राफ्ट देखिए, इसमें आप देख भी पा रहे होंगे ग्राफ्ट। तो मैं कह रहा था कि ये जो प्लांट है शरीफा का, ये काफ़ी सेलो रूट प्लांट है। इसकी रूट जो है इतनी ज़्यादा ग्रो नहीं करती है, तो इसको आप जो है बड़े आराम से पोट के अंदर या कंटेनर के अंदर भी ग्रो कर सकते हैं और अपने टेरेस पर इसको लगा सकते हैं। ये प्लांट जो है पोट में आराम से ग्रो किया जा सकता है। इसके लिए आपको बारह से बारह इंच से बड़ा बड़ा पोट आपको लेना पड़ेगा। अठारह से चौबीस इंच का अगर पोट आपके पास में है तो बहुत ही अच्छा है। और इस तरह के पोट में अगर आप लगाते हैं तो इसकी रूट्स जो है इतनी ज़्यादा नहीं बढ़ती है। पूरा एक मैच्योर ट्री जो है इसका अगर आप ग्राउंड में लगाते हैं आठ से बारह फीट तक ग्रो करता है। ये प्लांट एक ट्रॉपिकल प्लांट है, अमेरिकन ट्रॉपिकल प्लांट है। इसको ग्रो करने के लिए बिल्कुल ड्राई और हॉट कंडीशन चाहिए। और इसके अलावा ये डेसिडियस है, डेसिडियस प्लांट है, तो ये पतझड़ के टाइम पे इसकी सारी पत्तियाँ जो है झड़ जाती है और फिर नए पत्ते इसके अंदर आते हैं। तो इस प्लांट को जब फ्लावरिंग इसके अंदर होती है, मई महीने में आते आते इसके अंदर फ्लावरिंग होती है और मानसून जब आता है तो फ्रूट जो है इसके अंदर सेट होता है। तो जब फ्लावरिंग इस प्लांट के अंदर होती है मई मंथ में, उस टाइम पे इसको काफ़ी गर्म इन्वायरमेंट चाहिए और ड्राई इन्वायरमेंट चाहिए एकदम, और फ्रूट सेटिंग के टाइम पे थोड़ा ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो ऐसा इन्वायरमेंट चाहिए। तो ये दोनों ही कंडीशन जो है, आप अगर नॉर्थ इंडिया में रह रहे हैं या महाराष्ट्र, उड़ीसा, असम, बिहार, राजस्थान, तमिलनाडु, कर्नाटका, इन अगर स्टेट्स में से अगर आप है तो आप बिल्कुल आराम से इस प्लांट को, पंजाब, हरियाणा, इन स्टेट्स में से अगर आप है तो बिल्कुल आराम से इस प्लांट को ग्रो कर सकते हैं। हमारी जो कंडीशन है यहाँ की वो बिल्कुल एकदम सूटेबल है। तो सबसे पहले तो इसको ग्राउंड में कैसे लगाए दोस्तों, वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको करना क्या है कि सबसे पहले जिस पॉली बैग में आप लेके आए उसको ऐसे रखना है। पॉली बैग डायरेक्टली आप मत हटाइए और उस पॉली बैग से तीन गुना गड्ढा चौड़ाई में और बिल्कुल इसकी हाइट से मिलता हुआ गड्ढा गहराई में आपको खोदना है। अगर आप पोट में लगा रहे हैं तो बिल्कुल पोट के बीचों बीच आपको सेम यही देखना है कि जो इसका पॉली बैग है उससे तीन गुना चौड़ाई का आपका पोट हो और बिल्कुल इसकी पॉलीथीन का जो साइज़ है, हाइट है, उस हाइट में आपको पोट के अंदर गड्ढा खोदना है। उसके बाद हम इस पॉली बैग को रिमूव कर देते हैं। तो दोस्तों ये ये जो प्लांट है इसको जो ग्रो करने के लिए जो सोइल चाहिए होती है वो चाहिए होती है एसिडिक सोइल, और एसिडिक सोइल में अच्छा आराम से ये जो है प्लांट ग्रो कर जाता है, किसी भी टाइप की सोइल में ग्रो करता है, लेकिन इसको ड्रेनेज वाली अच्छी ड्रेनेज की सोइल चाहिए होगी। अगर आप जिस एरिया में इसको लगा रहे हैं वहाँ पे पानी जो है लगातार खड़ा रहता है या ड्रेनेज इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, तो इस प्लांट को ग्रो करने में काफ़ी दिक्कत होती है ऐसी सोइल के अंदर। तो इस ड्रेनेज को सुधारने के लिए आप जो है ये प्लांट लगाने से दो या तीन महीने पहले से आप अपनी सोइल के अंदर हल्का सा कंपोस्ट मिलाना शुरू कर सकते हैं, ताकि आपकी सोइल जो है इस प्लांट के लायक बन पाए, क्योंकि जो कंपोस्ट होता है वो सोइल का जो पीएच भी सुधारता है और साथ ही साथ ड्रेनेज भी सुधारता है। मिट्टी चढ़ाते टाइम एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिए, जो इसका ग्राफ्टेड जो हिस्सा है वो मिट्टी के नीचे बिल्कुल भी ना दबे, क्योंकि इस ग्राफ्ट में जो है इस, इस प्लांट के अंदर ओपन इंजरी होती है। अगर वहाँ पे लगातार मॉइस्चर जाता है तो फंगस लगने की वजह से ग्राफ्ट फेलियर हो सकता है और आपका प्लांट जो है मर सकता है। तो ग्राउंड में लगाने के बाद दोस्तों इसमें हाथों हाथ हम कर देते हैं वाटरिंग। और अब इसके फर्टिलाइज़र की भी मैं आपको बता दूँ इसमें कौन सा फर्टिलाइज़र कब ऐड करना है। तो आप इसमें एन पी के दे सकते हैं फाइव टेन फाइव जो है, आप जब इसमें फ्रूट सेट फ्लावरिंग जब हो रही हो तो उस टाइम पे फाइव टेन फाइव देना है एन पी के। इसके अलावा दोस्तों जब फ्रूट सेट हो रहा हो तो उस टाइम पे आप N P K ten twenty six twenty six जो है इसके अंदर दे सकते हैं। इस प्लांट में इंसेक्ट की प्रॉब्लम और फंजीसाइड फंगस की प्रॉब्लम सॉरी काफ़ी ज़्यादा रहती है, तो इसके अंदर इंसेक्टिसाइड और फंजीसाइड आपको ज़रूर देखते रहना है कि फंगस तो नहीं लगी है, इंसेक्ट तो नहीं लग गए। उसी हिसाब से इसमें फंगीसाइड और फंजीसाइड और इंसेक्टिसाइड का स्प्रे आपको करना पड़ेगा। मैं सजेस्ट करूँगा कि रेनी सीजन शुरू होती है एक बार इसके ग्राउंड में और इसकी पत्तियों पर फंजीसाइड का स्प्रे तो आप ज़रूर ही करें, क्योंकि फंगस की प्रॉब्लम जो है इस प्लांट में काफ़ी जल्दी ये प्लांट पकड़ लेता है। तो इन सब चीज़ों का अगर ध्यान रखेंगे दोस्तों तो आपका प्लांट भी काफ़ी अच्छे से ग्रो करेगा। और मैं पचास पेड़ लगाने वाला हूँ अलग अलग, और सभी प्लांटों की केयर और साथ ही साथ वो प्लांट जब बड़े होंगे तो उनकी ग्रोथ भी अगर आपको रेगुलर देखनी है और कैसे कैसे मैं उनकी केयर करूँगा ये सब अगर आपको देखना है तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी नया वीडियो अगर मैं अपलोड करता हूं तो सबसे पहले आपको जानकारी मिले। साथ ही साथ जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।